Valmiki Ramayana के Ayodhya Kand में 90 तक कर चुके हैं, 91 करेंगे। भरत अपने गुरु, मंत्री, माताओं के साथ भरद्वाज के आश्रम पहुंचते हैं, गंगा पार करके भरद्वाज से मिलते हैं। ऋषि उनके उनकी आर्मी का स्वागत करते हैं, उनको सत्कार करते हैं और उनको रिक्वेस्ट करते हैं कि आज रात को आप यहीं रुकिए, अगले दिन सुबह आप राम को ढूंढने के लिए जा सकते हैं। अगले दिन सुबह प्रातःकाल जब हुआ तो भरत, शत्रुघ्न आदि सब उठे, सब अपने संध्या अग्निहोत्र आश्रम में किया और उसके बाद भरद्वाज ऋषि से उन्होंने परमिशन मांगी, आज्ञा मांगी आगे चित्रकूट की ओर जाने के लिए। ऋषि भरद्वाज जी से पूछा कि हमें चित्रकूट को जाने के लिए क्या सही रास्ता है, वो हमें गाइड करिए। तो भरद्वाज ऋषि ने उनको हेल्प किया तथा यहाँ से साढ़े तीन योजन, एक योजन करीब आठ माइल होता है, तो साढ़े तीन योजन पच्चीस, साढ़े पच्चीस मतलब पच्चीस छब्बीस माइल के करीब होगा। तो पच्चीस छब्बीस माइल की दूरी पर चित्रकूट पहाड़ी आपको दिखाई देगा, पर्वत दिखाई देगा और वो बड़े घने जंगल के अंदर है, बहुत ही लोनली और एकांत है। और उन्होंने रास्ता बताया कैसे जाएंगे, यमुना नदी के साथ साथ कैसे पार करेंगे। जैसे इन्होंने राम सीता लक्ष्मण को रास्ता बताया था उस तरह बताया। उसके बाद बयानबे नाइन्टी टू सर्ग में भरत की सेना, राजमाता, मंत्री सब आगे बढ़ने के लिए तैयारी की। उसके बाद कौशल्या, सुमित्रा, कैकेयी ऋषि भरद्वाज के पैर छू करके उनका आशीर्वाद लिया और प्रदक्षिणा की। प्रदक्षिणा कंसेप्ट आपको समझाया था, कोई भी बड़ा व्यक्ति हो, रेस्पेक्टेबल हो, जब उससे विदाई लेकर जाते हैं तो उसकी एक चक्कर लगाकर जाते हैं, उसको प्रदक्षिणा कहते हैं। आजकल ये परंपरा ऑलमोस्ट बंद हो गया है, सिर्फ मंदिरों में कहीं कहीं थोड़ा बहुत है, बाकी विवाह संस्कार में जो चार फेरा लेते हैं उसमें उसको आप फेरे के रूप में बोलते हैं। पर ये पहले कोई भी बड़ा व्यक्ति वो उसके जब उस जब उससे मिल करके जाते हैं तो उसको प्रदक्षिणा करके, प्रणाम करके, पैर छू के और, और प्रदक्षिणा करके जाने का विधान था। तो राजमाताओं ने भरद्वाज ऋषि के प्रणाम किया, उनके प्रदक्षिणा करके जाने लगे। तो भरद्वाज ने पूछा भरत से, ये कौन है? इंट्रोड्यूस कराया कि हमारी माए हैं, ये कौशल्या है, ये कैकेयी, ये कैकेयी है, ये सुमित्रा है, कौशल्या का बेटा राम। जो भी इंट्रोडक्शन है उन्होंने उनको दिया। और भरद्वाज ऋषि ने पहली बार रानियों को देखा तो खुश हुए। और इसी तरह एक दूसरे से मिलने के बाद सबने ऋषि भरद्वाज जी से परमिशन लेकर के आगे बढ़ना शुरू किया।
चलते गए घने जंगल के अंदर। इतनी बड़ी सेना जब चल रही है, हजारों की सेना है, इतने सारे सैकड़ों हाथी घोड़े रथ सब जा रहे हैं, तो धूल कितना उड़ रहा होगा आप सब सोच सकते हैं, कितनी आवाजें हो रही होंगी जानवरों की, आर्मी की। और एक ऐसे सुनसान एकांत जगह पर जब इतने सारा शोर शराबा हो तो जंगल के जो पशु पक्षी हैं वो डर के मारे इधर उधर भागने लगे। कहीं हिरण भाग रहे हैं, कहीं हाथी का झुंड के झुंड भाग रहे हैं, दूसरे जानवर दूर दूर जाकर के झाड़ियों के पीछे छुप करके देख रहे हैं कि ये क्या हो रहा है। तो ये वर्णन आता है नाइन्टी थर्ड या तिरानवे सर्ग में ये वर्णन आता है। उसके बाद कुछ चित्रकूट का पहाड़ी दूर से दिखाई देने लगा सबको। तो भरत ने देखा बड़ा खूबसूरत पहाड़ी दिख रहा है, जंगल फूल फलों से लदा हुआ। और उन्होंने सभी सेनाओं को अलग अलग डायरेक्शन में आप भेजना शुरू किया, एक रास्ते में चले बिना। बोले ये चित्रकूट आ गया, अब आप अलग अलग डायरेक्शन में जाओ, देखो कहाँ राम लक्ष्मण सीता रह रहे हैं। तो सैनिक अलग अलग डायरेक्शन में ढूंढने गए। तो कुछ सैनिक जब पूर्व दिशा में डायरेक्शन के जब, जब जा रहे थे तो उन्होंने दूर से एक अकेले जंगल में कुछ धुआं देखा। तो सैनिकों ने आकर के बताया कि ऐसे अकेले जंगल में जहां कोई ऋषि आश्रम भी नहीं, कुछ भी नहीं, ऐसे आश्रम में धुआं का मतलब कोई इंसान है, तो जरूर यहीं पर राम लक्ष्मण सीता जरूर यहीं पर है। ऐसा आकर के उन्होंने बताया, भरत को इन्फॉर्म किया। तो भरत ने ये जान करके कहा कि आप एक काम करो, आप लोग सब यहीं डेरा डालो, आगे कोई नहीं जाएगा जहां से धुआं निकल रहा है। मैं, वशिष्ठ ऋषि और सुमंत्र हम तीनों जाएंगे देखने के लिए, बाकी पूरी सेना और बाकी सब लोग यहीं पर डेरा डालो, किसी को डिस्टर्ब नहीं करना, शांत और डिसिप्लिन्ड होकर के यहाँ रुके रहो। भरत के आदेश पर पूरी सेना और सारे लोग वहीं पर उन्होंने डेरा डाला, अपना टेंट लगाया। भरत महर्षि वशिष्ठ और सुमंत्र के साथ जिस तरफ से धुआं आ रहा था उस तरफ चलने लगे, धुआं को देखते देखते आगे बढ़ने लगे। यहां तक इस तरह वर्णन है। और उस तरफ राम सीता लक्ष्मण का वर्णन आता है चौरानवे सर्ग में। कुछ दिन हो चुका है चित्रकूट में तीनों को रहते हुए। राम सीता को चित्रकूट के जंगल और खूबसूरत दृश्य दिखाने के लिए साथ ले गए।
और वो वर्णन करते हैं कैसे राम सीता को दिखाते हैं, देखो ये अमुक फूल है, देखो ये फल है, देखो फल कितना मीठा है। तो झरना दिखा रहे हैं, कहीं नदी दिखा रहे हैं, कहीं पेड़ पौधे दिखा रहे हैं, जंगलों की जो एनिमल्स हैं, जानवर हैं, उनसे उनको इंट्रोड्यूस करा रहे हैं, देखो इसको ये जानवर कहते हैं, ये ऐसा होता है, ये अमुक झरना है, ये नदी है। और इस तरह राम सीता को एंटरटेन करने के लिए आसपास की चीजों को दिखा रहे हैं। बीच बीच में पूछते हैं ये सब डिस्क्रिप्शन करने के बाद, तो, तो क्या तुम्हें ये अच्छा लगा, कैसे लगा, ये नदी तुम्हें कैसी लगी, ये फल कैसे लगा। तो जैसे पति पत्नी घूमने जाते हैं कोई नेचर टूर पर, जैसे एक दूसरे से बात करते हैं, उस तरह राम सीता को दिखाने लगे। तम तथा दर्शयित्वा तो मैथिलीं गिरिनिम्नगां निषसाद गिरिप्रस्थे सीतां मांसेन छन्दयन्। इदं मेध्यमिदं स्वादु निष्टप्तमिदमग्निना एवमास्ते सधर्मात्मा सीतया सह राघवः। इस तरह राम मैथिली, मिथिला की रहने वाली सीता को गिरी पहाड़, निम्नगा नदियों को दिखाते हुए एक जगह किसी पहाड़ी पर बैठ गए और बैठ करके उन्होंने उनको फलों के गुदा अंदर का जो रस है वो उनको खिलाने लगे। ये देखिए, ये शब्द है मानसेन छंदयन। ये शब्द आपको रामायण में बहुत बार आएगा, रामायण और दूसरे ग्रंथों में भी। ये ध्यान देखिए, दो चीजें। मांस मीट को कहते हैं। किसी भी चीज का जो फ्लेश होता है, संस्कृत में उसको मांस कहा जाता है। जरूरी नहीं कि ये कोई इन, मतलब इंसान, पशु, पक्षी का ही हो। इवन फलों के अंदर का जो फ्लेश होता है, सपोज आप एप्पल खाते हैं, आप बनाना खाते हैं, बनाने की जो जो अंदर का जो आप खाते हो उसको उस बनाना का कदली मांस कहा जाता है। समझ में आया? जो आम खाते हो, आम का छिलका तो नहीं खाते हो ना, तो उसके अंदर का जो वो रस भी नहीं है, रस तो लिक्विड होता है, तो उसकी जो वो जो पार्ट जिसको आप खाते हो फलों के, उसको भी मांस कहा जाता है। तो जहां जहां मांस आए वो सीधा मीट पर मत जंप कर कर लीजिएगा। तो राम उनको जंगल दिखा रहे हैं, अलग अलग फल फूल दिखा रहे हैं, और पेड़ों से कोई अच्छे मीठे खट्टे फल ला करके उनको मांसों को उनको खिला रहे हैं और उनको उससे खुश करा रहे हैं। इदम मेध्यम इदम स्वादु, सीता ये मेध्य है, ये बहुत पवित्र है, यज्ञ में प्रयोग करने वाले को मेध्य कहते हैं। इदम स्वादु, ये बहुत टेस्टी है। निष्टप्तम इदम अग्निना, ये वाला चक्कू आग में तपाया हुआ, जैसे कोई वो जो शकरकंद वगैरह होता है ना, जो रूट होते हैं उनको आग में थोड़ा भुना हुआ, ये आग का भुना हुआ देखो ये कैसा स्वाद है। एवमास्ते स धर्मात्मा सीतया सह राघव। इस तरह राम के साथ सीता बैठी हुई है और राम उनको अलग अलग तरह के फल वो उनको खिला रहे हैं। तथा तत्र सतस्तस्य भरतस्य उपयायिनः सैन्यरेणुश्च शब्दश्च प्रादुरास्तां नभस्पृशौ एतस्मिन्नन्तरे त्रस्ता शब्देन महता ततः आर्दिता यूथपा मत्ता स्युर् यथा दुद्रुभुर्दिशः। और उसी समय भरत को फॉलो करने वाली जो उनकी विशाल आर्मी है, सेना, वो सेना के चलने के कारण जो धूल डस्ट आकाश में उड़, उड़, उड़ रहा था और उसके कारण जो जोर जोर से शब्द बन रहा था, उसके कारण जंगल में रहने वाले जानवर सब डर करके इधर उधर भाग रहे थे। इवन हाथियों के झुंड भी भाग रहा था। सतम सैन्यमुद्धृतम शब्दम शुश्राव राघवः तांश्च विप्रदुत्रान् सर्वान् युथपान अन्ववैक्षत। उस सैन्यों के द्वारा, सैन्यों के कारण से जो जोर जोर आवाज सुनाई देने लगा, जो नॉइज सुनाई देने लगा, जो धूल दूर से उड़ते हुए देखने लगा, इसको राघव राम ने भी देखा और देखा कि जंगल में आसपास के सब जानवर है, इवन इंक्लूडिंग हाथी वगैरह भी सब भाग रहे हैं। तांश्च विद्रुवतो दृष्ट्वा तं च श्रुत्वा च निष्वनम उवाच राम सौमित्रिं लक्ष्मणं दीप्त तेजसम। राम ने जब ये भाग दौड़ वाला आवाज सुना और उड़ते हुए इतने सारे धूल, आपको पता है कोई कोई कंक्रीट रोड तो है नहीं, जब हजारों की संख्या में लोग, जानवर, घोड़े, हाथी जाएंगे तो धूल तो उड़ेगा, और वो धूल इतने ज्यादा उड़ते हैं कि आपको एक शांत जंगल में ये पता लग जाता है। ये सब देख करके राम ने सौमित्री लक्ष्मण से बोला, सुमित्रा का बेटा लक्ष्मण से बोला, हंत लक्ष्मण पश्येह सुमित्रा सुप्रजास्त्वया भीमस्तनित गंभीर स्तुमुल श्रूयते स्वनः गजयूथानि वारण्ये महिषा वा महावने वित्रासिता मृगा सिंहे सहसा प्रद्रुता दिशः। अपनी माँ को धन्य करने वाले लक्ष्मण, जाओ और देखो, पश्य भीम स्तनित गंभीर तुमुल स्वनः, बहुत गहरा आवाज, भीम कहते हैं डरावनी, स्केरी।
आवाज सुनाई दे रहा है, देखो ये किसकी आवाज है। गजयूथानि वा अरण्ये महिषा वा महावने, इस जंगल में जो हाथियों का झुंड है या भैंस है या जो दूसरे जानवर है, हिरण है, वो सब भाग रहे हैं डर के मारे, ऐसे भाग रहे हैं जैसे शेरों को देख करके हिरण भागते हैं, इसी तरह जानवर सब भाग रहे हैं। देखो वे कौन है। राजा वा राजपुत्रो वा मृगया मटते वने अन्यद्वा श्वापदं किंचित सौमित्रे ज्ञातुमर्हसि। सुदुश्चरो गिरिश्चायं पक्षिणामपि लक्ष्मण सर्वमेतत् यथा तत्त्व मचिरात् ज्ञातुमर्हसि। हे लक्ष्मण, हो सकता है कोई राजा, किंग, राजपुत्र, कोई प्रिंस मृगया के लिए वन में आया होगा। मृगया कहते हैं शिकार, हंटिंग। हो सकता है हंटिंग के लिए आया हो। अन्यद्वा श्वापतम किंचित, या ये भी हो सकता है कोई बहुत भयानक जंगली जानवर आ गया हो जिसके कारण सब डरे हुए हैं। पर मुझे ये समझ में नहीं आ रहा, सुदुश्चिरो गिरिश्चायम पक्षिणाम अपि लक्ष्मण, जिस जगह पर हम रह रहे हैं पहाड़ी में, ये इतने ज्यादा रिमोट है, यहाँ तो कोई अनजान पक्षी भी नहीं आ सकता। जो पक्षी यहाँ रहते हैं ठीक है, बाहर से कोई पक्षी गलती से भी आ जाए वो यहाँ भटक जाएगा, इतना घना जंगल है। इन सबके बावजूद भी यहाँ कौन आ सकता है, जाओ पता करो। सलक्ष्मणा सत्वरित सालमारुह्य पुष्पितम प्रेक्ष्यमाणो दिशा सर्वा पूर्वां दिशम उदीक्षत। उदङ्मुख प्रेक्ष्यमाणो ददर्श महतीं चमुं रथाश्व गज संबाधां यत्तैर्युक्तां पदातिभिः। और वो लक्ष्मण लक्ष्मण राम की बात सुनकर के एक बड़ा सा साल के पेड़ के ऊपर चढ़ गया। तो वो साल के पेड़ पर वो चढ़ करके देखा, पूर्व दिशा की ओर देखा, महतीम चमुम, एक बहुत बड़ी सेना, एक बिग आर्मी, जिसमें रथ, चेरियट्स भी हैं, अश्व, घोड़े, गज, हाथी, इन और पदाति भी जो फुट सोल्जर हैं, ये सब तरह के चतुरंग सेना जिसको कहते हैं, ऐसे चतुरंग सेना को उसने देखा। तामश्वगज संपूर्णाम रथध्वज विभूषिताम सशंस सेनाम रामाय वचनम चेदमब्रवीत्। अग्निम संशमयत्वार्य सीता च भजताम गुहाम सज्जम कुरुष चापम च शरांश्च कवचम तथा।
इस तरह हाथी घोड़े रथ आदि से भरे हुए सेना को देख करके लक्ष्मण ने राम से बोला कि भाई आग बुझा दो जल्दी, अग्निम संशमयतु आर्य, आर्य आग को बुझा दो। सीता च भजताम गुहाम, सीता को गुफा के अंदर भेज दो। सज्जम पुरुष चापम च शराम च कवचम तथा, और अपना आर्मर और जो जो धनु और बाण, इन तीनों को रेडी कर लो। तम राम पुरुष व्याघ्रो लक्ष्मणम प्रत्युवाच अंगावेक्षस्य सौमित्रे कस्ये मां मन्यसे चमुम। एवं मुक्तस्तु रामेण लक्ष्मणो वाक्यमब्रवीत् दिदक्षन्निवतां सेनां रुषित पावको यथा। वो पुरुषों में शेर राम लक्ष्मण से बोला, सुमित्रा का बेटा लक्ष्मण, अवेक्षस्य देखो, कस्य इमाम मन्यसे चमु, ये किसकी सेना तुम्हें लग रही है, तुम्हें क्या लग रहा है ये किसकी सेना है, चमू है। इस तरह राम के द्वारा कहे जाने पर लक्ष्मण बहुत गुस्से में आग के तरह लाल पीला होकर के उस सेना की ओर देखा। संपन्नम राज्यमिच्छन्तु व्यक्तम प्राप्या विषेचनम आवाम हंतुम समभ्येति कैकेय्या भरत सुत। आर्य, अपने से बड़ों को आर्य बोलते हैं। हे आर्य, मुझे लगता है भरत राज्य प्राप्त कर जाने के बाद जब उसका अभिषेक हो गया हो, कोरोनेशन हो गया हो, अब वो आ रहा है हम दोनों को मारने के लिए, जिसके कि पूरा निष्कंटक राज्य भोगे। निष्कंटक राज्य समझते हैं, ऐसा किंगडम, ऐसा शासन जिसमें किसी भी तरह का कोई ऑब्स्टिकल ना हो, कोई अपोजिशन ना हो, कल कोई आकर के दावा ना कर दे, लड़ाई ना कर दे, तो मूल मूल से ही खत्म कर देना चाहिए। यही सोच के कैकेयी का ये बेटा भरत हमें मारने के लिए आ रहा है। एष वै सुमहान श्रीमान विटपी संप्रकाशते विराजति उद्गत स्कंधम कोविदार ध्वजो रथे। कैसे पता चला? लक्ष्मण कह रहा है कि देखो ये इतना उनकी जो रथों के ऊपर जो झंडा लगा है, उस झंडे में वो बड़ा सा कोविदार पेड़ है, उस पेड़ जिसमें फूल वगैरह होते हैं, वो कोविदार फूल वाले झंडा है, और ये हमारे राज्य की निशानी। अयोध्या का किंगडम की जो झंडा है, उस झंडे का सिंबल क्या था? एक कोविदार नामक एक पेड़ है, फूलों का पेड़, वो फूलों का पेड़ उनके झंडे में होता था। मैं ट्राई करूंगा उसका गूगल में आपको दिखाऊं। ये अगर आप देख पा रहे हैं, ये वाला जो फूल है, थोड़ा सा पता नहीं इसको मैं बड़ा नहीं कर पाऊंगा, अगर आप, हाँ ये आप देख रहे हैं।
इसके पत्ते और फूल देखिए, थोड़ा बड़ा सा पेड़ होता है। और मैं आपको ये भी दिखाने की कोशिश करूंगा कि रियल जो अयोध्या का फ्लैग कैसे होता था, तो आपको थोड़ी आइडिया होगी। पता नहीं, हाँ पता नहीं ये पिक्चर आप देख पा रहे हैं कि नहीं। ये ऊपर का साइन तो नहीं, इसमें एक पेड़ का साइन है, इसमें इतनी एक्यूरेसी नहीं, पर इसमें एक पेड़ है, वो वो कोविदार पेड़ का थोड़ा मिलता जुलता है, मतलब एक पेड़ की है, वो कोविदार एक फूलों का पेड़ है। कोई दूसरा भी देख सकते हैं गूगल में, जरूरी नहीं कि हमेशा एक्यूरेट मिले। और ये जो ओम सूरज का साइन, ये गलत है। ये जो ट्री है, ये ये ट्री और ये ट्री कोविदार ट्री है, फूलों का पेड़ है, बड़ा पेड़ है, यही उनकी झंडे में होता था। तो यही लक्ष्मण कह रहे हैं, कोविदार का जो ध्वज है, जो फ्लैग है, वो मुझे दिखाई दे रहा है रथों पर, इसीलिए मुझे लगता है ये अयोध्या का ही कोई है और ये भरत ही होगा जो हमें मारने आ रहा है। तेज भागने वाले घोड़ों के ऊपर बैठे हुए सेना कैसे हमारे तरफ भाग रहे हैं और हाथियों पर बैठे हुए भी लोग आ रहे हैं। गृहीत धनुषौ चावाम गिरिं वीरश्रया वहै अथवे इहैव तिष्ठाव सन्नधा उद्यता युधौ। इसीलिए भाई राम ऐसा करते हैं, अपना धनुर और बाण दोनों लेकर के चलिए पहाड़ के ऊपर चढ़ जाते हैं, या तो हम यहीं खड़े होकर के तैयार होकर के धनु और बाण के साथ यहीं वेट करते हैं, प्रतीक्षा करते हैं। अपि नो वशमागच्छेत् कोविदार ध्वजोरणे अपि द्रक्ष्यामि भरतं यत्कृते व्यसनं महत् त्वया राघव संप्राप्तं सीतया च मया तथा। भाई आज की लड़ाई में ये कोविदार फ्लैग जो है, जो झंडा है, आज ये हमारा हो जाएगा। झंडा हमारा हो जाएगा का मतलब समझते हैं, मतलब राज्य हमारा हो जाएगा, लड़ाई में हम जीत जाएंगे। और अपि द्रक्ष्यामि भरतम यत्कृते व्यसनम महत्, और ये भी मुझे लगता है आज मैं उस भरत को देखूंगा जिसके कारण हमें बहुत व्यसन हुआ, बहुत कष्ट हुआ हमारे लाइफ में, जो कैलामिटी आई जिसके कारण, और सिर्फ हमारे लाइफ में नहीं है, आपके हे राघव, आपने जो कष्ट सहा, सीता ने जो कष्ट सहा, मैंने जो कष्ट सहा, ये कष्ट जिसके कारण से सहा भरत, आज उसको मैं सामना करूंगा और लड़ाई में उसको मारूंगा या हरा करके ये कोविदार झंडा वाला झंडा को हम अपने कंट्रोल में लेंगे, मतलब हम अयोध्या का राजा बनेंगे। हे राम भाई, जिसके कारण से आपको राज्य से हाथ धोना पड़ा।
जिसके कारण से आज आपको जंगल में रहना पड़ा, वो भरत वध्य है, डिजर्व टू बी स्लेन, मरने लायक है, हत्या करने लायक है। और भाई भरतस्य वधे दोषम नाहम पश्यामि, भरत की हत्या करने में मुझे कोई दोष नहीं दिखाई दे रहा है, क्योंकि शास्त्र कहता है पूर्वापकारिणम हत्वा नहीं अधर्मेण युज्यते। जिसने आपका नुकसान किया है उसको मारना कोई अधर्म नहीं है। पूर्वापकारी भरत त्यक्त धर्मश्च राघव, हे राघव, राम को कह रहे हैं, भरत उसी तरह का हमारा पहले बहुत नुकसान किया है, अपकार किया है और धर्म को भी छोड़ चुका है। एतस्मिन् निहते कृत्स्नाम अनुषाधि वसुंधराम, इस भरत को हत्या करके हम पूरी धरती पर राज कर सकते हैं। अद्य पुत्रम हतम संख्ये कैकेयी राज्य कामुका मया पश्ये सुदुखार सुदुखार्ता अस्ति भग्नमिव द्रुतम। और इस लड़ाई में अपने बेटे को मरता हुआ ये राज्य की लालची कैकेयी भी देखेगी और मैं देखूंगा उस दुखी परेशान कैकेयी को जो अपने सामने लड़ाई में भरत को मरता हुआ देखे देखेगी। बिल्कुल वैसे जैसे कोई हाथी कोई बहुत बड़े पेड़ को तोड़ डालता है, उसी तरह उसके सामने मेरे द्वारा भरत मारा जाएगा और वो राज्य की लालची कैकेयी अपने सामने ये देखेगी। और मुझे तो गुस्सा आ रहा है, क्या और भी कुछ करने को, कैकेयीं च वधिष्यामि, कैकेयी की भी हत्या कर डालूंगा। सानुबंधाम सबांधमाम, उसके सारे रिलेटिव फ्रेंड्स के साथ उसको मार डालूंगा। उससे क्या होगा? कलुषेणाद्य महता मेदिनी परिमुच्यताम, इसे धरती से एक कलंक मिट जाएगा। अद्येमं संयतं क्रोध मसत्कारं च मानद मोक्ष्यामि शत्रु सैन्येषु कक्षेष्वेव हुताशनम। आज जो मेरे अंदर जो मेरे अंदर गुस्सा को मैंने इतने दिनों से संयत दबा के रखा था, सप्रेस करके रखा था, वो दबाए हुए गुस्सा और जो डिसऑनर, जो असम्मान है, वो आज मैं उसको मोक्षामी छोड़ दूंगा, फ्री कर दूंगा शत्रु सैन्यों के ऊपर। बिल्कुल वैसे जैसे किसी छोटे से डिब्बी के अंदर आग को छुपा कर रखा जाता है और उसको खोल देने पर आग बाहर भड़क निकल पड़ता है, मेरे अंदर वो दबा हुआ गुस्सा और डिसऑनर, असम्मान को मैं इन शत्रु सैन्यों पर पूरा का पूरा निकाल देना चाहता हूँ। अद्यैतत् चित्रकूटस्य काननं निशितैः शरैः छिन्दन् शत्रु शरीराणि करिष्ये शोणिताक्षितम शरै निर्भिन्न हृदयान कुंजरान तुरगांस्तथा श्वापदः परिकर्षन्तु नरांश्च निहतान मया। आज मैं इस चित्रकूट के जंगल को कटे हुए शरों से भर डालूंगा, खून से भर डालूंगा और अपने बाणों से हाथियों को, घोड़ों को जो लड़ाई करने के लिए आए हैं, मार के और मनुष्यों को, शत्रु सैनिकों को इतना मार के जमा दूंगा कि जंगल के हिंसक जानवर उनके उनको खींच खींच करके अंदर ले जाएंगे उनका मांस खाने के लिए। शराणाम धनुश्चाहं मन्वृणोऽस्मिन् महावने ससैन्यं भरतं हत्वा भविष्यामि न संशय। और एक काम आज मेरा हो जाएगा, मैंने जो धनु और बाण पकड़ा है तब से मैंने इन धनु और बाण को बहुत दिनों से इनका जो कर्जा मेरे ऊपर है उसको चुकाया नहीं, और इन धनु और बाणों से जब मारूंगा तो मेरे धनु और बाणों के प्रति जो मेरा ऋण है वो भी चुकता हो जाएगा। मतलब धनु और बाण का ऋण क्या होता है भाई? आप दो साल पांच साल से तलवार मांझना सीख रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, रोज प्रैक्टिस कर रहे हैं, या धनु और तीर चलाना सीख रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, पर एक बार भी लड़ नहीं रहे, किसी को मार नहीं रहे, तो बेचारे धनु और बाण का जो तलवार या जो अस्त्र शस्त्र है, इनका भोजन कौन है? जब मारेंगे शत्रु सेना तो अगर कोई लड़ाई होगी नहीं, कोई मरेगा नहीं, तो इनको भोजन नहीं मिल रहा है, तो हम तो उनके प्रति अनऋणी है ना, तो हम तो उनके प्रति कर्जदार हैं, वो कर्ज भी चुक जाएगा। सुसंरब्धम तो सौमित्रिम लक्ष्मणम क्रोधमूर्छितम रामस्तु परिसंत्वाथ वचनम चेदमब्रवीत। इस तरह गुस्से में एजिटेटेड विक्षुब्ध लक्ष्मण को शांत करके राम ने बोला, किमत्र धनुषा कार्य मसिना वास चर्मणा महेश्वासे महाप्राज्ञे भरते स्वयमागते पितु सत्यं प्रतिश्रुत्य हत्वा भरतम् आगतं किं करिष्यामि राज्येन सापवादेन लक्ष्मण। हे लक्ष्मण, ये धनु की बात कर रहे हो, क्या काम है यहाँ धनु का, क्या काम है यहाँ तलवारों का, क्या काम है यहाँ आर्मर्स का? अरे भरत आया है, भरत बड़ा महाप्राज्ञ है, बड़ा ज्ञानी है, योद्धा है, भरत आया है, इसमें मारने काटने तलवार धनु की बात क्यों कर रहे हो?
पिता का सत्य पालन करने के लिए मैं जंगल आया था और मैं उस पिता के सत्य के पालन न करके भरत की हत्या करके दोबारा राजा बनो, तुम्हें लक्ष्मण ये सही लगता है? क्या तुम्हें लगता है मैं भरत की हत्या करके पिता की प्रतिश्रुति को त्याग दूं? यद्द्रव्यं बान्धवानां वा मित्राणां वा क्षये भवेत् नाहं तत् प्रतिगृह्णीयां भक्षान् विषकृतानिव धर्ममर्थं च कामं च पृथिवीं चापि लक्ष्मण इच्छामि भवतामर्थे एतत् प्रतिशृणोमि ते। हे लक्ष्मण, कोई भी चीज, वो राज्य हो, धन हो, संपत्ति हो, नाम हो, फेम हो, यश हो, कुछ भी हो, अपने रिश्तेदारों को मार के, अपने दोस्तों को मार के, अपने वेल विशर को मार के अगर कमाया जाए, नाहम तत् प्रतिगृह्णीयाम, मैं उसको कभी नहीं एक्सेप्ट करूंगा। भक्षान विषकृतान इव, बिल्कुल वैसे ही जैसे जहर मिले हुए खाने को कोई नहीं खाता, इसी तरह मैं ऐसी कोई भी चीज एक्सेप्ट नहीं करूंगा जिसके कारण मुझे अपने लोगों को, अपने दोस्तों को मारना पड़े। लक्ष्मण, मेरे लिए मैं धर्म कमाऊं, अर्थ कमाऊं, या काम कमाऊं, या पृथ्वी कमाऊं, पृथ्वी मतलब राज्य कमाऊं, मैं ये सब चीजें भवताम अर्थे आप लोगों के लिए करना करता हूं। मैं अगर आप लोगों में से मार दूं, भरत भी मेरा ही है, उसको मार के मैं ये क्या करूंगा? मैं जो कुछ कमाना चाहता हूं, जो कुछ करना चाहता हूं, वो तो उसी के लिए करना चाहता हूं ना। भ्रातॄणां संग्रहार्थं च सुखार्थं चापि लक्ष्मण राज्यमप्यहम इच्छामि सत्येनायुधम आयुधमालभे नेयं मम मही सौम्य दुर्लभा सागरांबरा न हि इच्छेयमधर्मेण शक्रत्वमपि लक्ष्मण। भाइयों की खुशी के लिए, भाइयों को साथ बनाए रखने के लिए लक्ष्मण मैं राज्य चाहता हूं, और वो भी सच्चे तरीके से। मैं उसी के लिए, मैं ये अपने अस्त्र का जो मेरे धनु है उसकी मैं सौगंध खाता हूं। I swear on the weapon I hold. मैं जो कुछ भी पाना चाहता हूं वो सिर्फ हम अपने लिए चाह, सिर्फ अपने लिए नहीं, हम अपने भाइयों के सुख के लिए चाहता हूं। मैं उन भाइयों में से एक को मार नहीं सकता। और लक्ष्मण, सागर तक फैली हुई धरती को मैं आसानी से कब्जा कर सकता हूं, मेरे में इतनी एबिलिटी है, वो सामर्थ्य है, इतना मैं योद्धा हूं कि मैं चाहूं समुंदर तक धरती पर राज कर सकता हूं। समुंदर कहाँ? अयोध्या देखिए उत्तर प्रदेश में, और समुंदर उधर गुजरात, महाराष्ट्र, और इधर बंगाल, उड़ीसा, और उधर तमिलनाडु में है ना। तो मैं समुंदर तक अपना राज्य राज्य कब्जा कर सकता हूं। नहीं इच्छेयम, पर मैं नहीं चाहता हूं। क्यों?
मैं कोई भी काम अधर्म से नहीं पाना चाहता हूं। इवन शक्रत्व, कोई कहना इंद्र भी बन जाओ तो भी मैं नहीं बनना चाहूंगा अगर अधर्म से हासिल करना पड़े। यद्विना भरतम त्वाम च शत्रुघ्नं चापि मानद भवेन्मम सुखम किंचित भस्म तत्कुरुताम शिखी। हे लक्ष्मण, भरत के बिना, तुम्हारे बिना या शत्रुघ्न के बिना अगर मुझे कोई सुख मिले, वो सुख को भस्म कर देना, उसको जला देना चाहिए। वो मेरे लिए आग में जलने लायक है, भस्म करने लायक। मेरे लाइफ में जब भी कोई खुशी होगी, वो खुशी हम चारों भाइयों का होगा, मेरा अकेला नहीं होगा। तो फिर गुस्सा क्यों कर रहे हो? भरत क्यों आया है? हो सकता है किसी दूसरे कारण से आया हो। क्या दूसरा कारण है? मन्ये महमागतो अयोध्यां भरतो भ्रातृवत्सलः मम प्राणात् प्रियतर कुलधर्म मनुस्मरन् श्रुत्वा प्रव्रजितं मां हि जटावल्कलधारिणं जानक्या सहितं वीर त्वया च पुरुषर्षभ स्नेहेनाक्रांत हृदय शोकेनाकुलितेन्द्रियः द्रष्टुमभ्यागतो ह्येष भरतो नान्यथा गतः। मुझे लगता है भाइयों से प्यार करने वाला भरत जब अपने मामा के घर से अयोध्या वापस आया होगा, हम लोगों के बारे में पता लगा होगा, तब वो अपने प्राण से भी प्रियतर मुझे देखने के लिए और अपने खानदान का धर्म को याद करते हुए वो मेरे से मिलने आ रहा होगा। और जब उसको पता चला होगा कि मैं जटा और बलकल, जटा मतलब बालों को जटा बनाना, बड़ के दूध से और पेड़ों के छाल पहने हुए जानकी के साथ और तुम्हारे साथ जंगल आया हूं, तो स्नेहेन आक्रांत हृदय, प्यार से भरा हुआ दिल वाला, शोकेन आकुलित इंद्रिय, दुख से परेशान भरत द्रष्टुम अभ्यागता ह्येष, मिलने के लिए, देखने के लिए हमें आया होगा। अम्बाम च कैकेयीं रुष्य परुषं च प्रियं वदन् प्रसाद्य पितरं श्रीमान राज्यं में दातुमागत। और वो जब भी मामा के घर से अयोध्या आया होगा, जब उसको पता चला होगा, तो उसने जरूर अपनी माँ कैकेयी को बहुत कड़वा बोला होगा, अपने पिताजी को जाकर के समझाया होगा, प्रसन्न किया होगा, और पिताजी को प्रसन्न करके अपनी माँ को डांट करके वो राज्य दोबारा मुझे देने के लिए जरूर आ रहा होगा।
प्राप्त कालम यदेशोस्मान् भरतो द्रष्टुमिच्छति अस्मासु मनसाप्येष न प्रियं किंचिदाचरेत्। ये जरूर हमें देखने के लिए ही आ रहा है। मुझे बिल्कुल नहीं लगता भरत के दिल में कहीं से भी हमारे प्रति अप्रिय आचरण, कोई नुकसान पहुंचाने का भाव रख करके वो आता है। और लक्ष्मण, तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि भरत हमें मारने के लिए आ रहा है? विप्रियम कृतपूर्वम ते भरतेन कदानु किम ईदृशम वा भयम ते अद्य भरतम योत्र शंकसे। क्या कभी भरत ने आपसे कोई खराब व्यवहार किया, कहीं ऐसा काम किया जो आपको खराब लगे, तो फिर आपको ये डर क्यों है? आप इतने इतना डाउटफुल क्यों हो भरत के प्रति? नहीं ते निष्ठुरम वाच्यो भरतो ना प्रियम वचः अहम ह्यप्रिय मुक्तस्याम भरतस्या प्रिय कृते। इसलिए हे लक्ष्मण, तुम भरत के बारे में कोई बुरी चीजें नहीं बोल सकते, कोई कड़ुआ कड़ुई बातें नहीं बोल सकते हो। आगे से अगर आपने भरत के बारे में कोई कड़ुई बात बोला, कोई खराब बात बोली, समझ लेना कि ये तुम मेरे लिए बोल रहे हो। कथम नो पुत्रा पितरम हन्यु कस्याम चिदापति भ्राता वा भ्रातरम हन्यात सौमित्रे प्राणमात्मन। कोई बेटा अपने बाप को कितनी भी मुश्किल हो क्यों मारेगा? कोई भाई अपने भाई को कितना भी मुश्किल हो क्यों मारेगा? भरत ऐसा नहीं है। यदि राज, एक चीज ध्यान दीजिएगा, राम ने जो कहा ये कोई सच है, ऐसा नहीं है कि कोई बेटा अपने बाप को कितनी भी मुश्किल हो क्यों मारेगा, कोई भाई अपने भाई को क्यों मारेगा, ये सच नहीं है। सच क्या है? हर व्यक्ति की अपनी पर्सनालिटी होती है, जैसी उसकी पर्सनालिटी है, जिस तरह की उसकी समझ है, सोच है, वो दुनिया को उसी तरह देखता है। क्या राम के समय बेट ऐसे बच्चे नहीं होते थे जो अपने बाप के साथ नुकसान करते हैं? आजकल तो गली गली में मिल जाएंगे, भारत में, गांव में, शहरों में, अमेरिका में मिलेंगे, कहाँ नहीं मिलेंगे। और भाई भाई तो <laughs> अगर आप हिंदुस्तान में सौ लोगों को इकट्ठा करके ले आओ, उसमें से सत्तर लोगों का भाइयों के साथ झगड़ा चल रहा है, जमीन जायदाद मनमुटाव चल रहा होगा। पर क्या है कि सबका कैरेक्टर अलग है। जब आप अंदर से इतने अच्छे होते हो तो आपको दुनिया में बुराई कम दिखती है। तो राम का चरित्र ऐसा है कि उसको बुराई दिखती नहीं है।
और लक्ष्मण, क्योंकि लक्ष्मण की चरित्र ऐसा है कि भला करने भी आओ उसको उसमें बुराई दिखता है। सो ये दो अलग अलग पर्सनालिटी है हमारे, वो आपके तरह। हम कैसे कोई चीज फर्स्ट टाइम घटता है तो हम कैसे उसको जज करते हैं, ये डिपेंड करता है कि हमारी एक्सपीरियंस कैसा है, हमारी अंडरस्टैंडिंग कैसा है, हमारी जो ज्ञान या जो भी जो भी हमारी जो जो स्टेट ऑफ माइंड कैसा है, उससे फिर हम दुनिया को आंकते हैं। पर वो दोनों सही या गलत नहीं होते हैं। दो, दुनिया में सब कुछ होता है, पर जिसको जिस तरह के माहौल में पला बड़ा है, जिस तरह के संस्कार है, वो उन्हीं चीजों को इग्नोर करता है, बाकियों को इग्नोर कर देता है। किसी को सारी दुनिया खराब लगता है, किसी को सारी दुनिया अच्छा लगता है, किसी को हर चीज पर शक होता है, किसी को अपने चोर पर भी सचमुच रियल चोर पर भी शक नहीं होता है। तो इस, ये अच्छा कौन है बुरा कौन है, ये पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है। पर ये लोगों की दुनिया को देखने के अपने अपने तरीके होते हैं। राम के अपने तरीके हैं, लक्ष्मण के अपने तरीके हैं। बिल्कुल ये जब ये हो रहा है, राम जब ये बातें बता रहे हैं, उसी रामायण में भी भाई भाई को मार रहा होता है। बाली ने सुग्रीव की पत्नी को छीन छीन लिया, सुग्रीव को लात मार के भगा दिया। ये भाई भाई की लड़ाई है। रावण ने अपने बाप को जेल में डाल दिया, टॉर्चर किया, अपने भाइयों के साथ कैसे व्यवहार करता है। तो ऐसा ये तो हमारे सामने रामायण के कुछ मेन कैरेक्टर है जो हमें पता है। इसका मतलब है सोसाइटी, उस समय की सोसाइटी में भी सब कुछ थे, पर राम को वही दिखता है जो राम जैसा है, लक्ष्मण को वैसा दिखता है जैसा लक्ष्मण है। तो ये ध्यान दीजिएगा। यदि राज्यस्य हेतोस्त्वमिमां वाचं प्रभाषसे वक्ष्यामि भरतं दृष्ट्वा राज्यम् अस्मै प्रदीयताम् उच्यमानोऽपि भरतो मया लक्ष्मण तद्वच राज्यमस्मै प्रयच्छेति बाढमित्येव वक्ष्यति। और लक्ष्मण, अगर तुम्हें सिर्फ राज्य के कारण गुस्सा है, क्यों क्योंकि हमें राज्य से बेदखल कर दिया गया, तुम्हें अगर राज्य की लालच से इसी के कारण गुस्सा कर रहे हो, तो फिर ऐसा करता हूं, भरत आते ही मैं बोलूंगा, भरत तुम सारा राज्य लक्ष्मण को दे दो, और मैं पक्का बोल सकता हूं भरत मेरे बोलते ही तुम्हें पूरा राज्य दे देगा, और तुम राज करते रहना, फिर भरत को तुम बुरा भला नहीं कहना। ऐसा सुनते ही लक्ष्मण शर्मा गया, उसको बड़ा गिल्ट फीलिंग हुआ। तथोक्त धर्मशीलेन भ्रात्रा तस्य हिते रत लक्ष्मण प्रविवेशेव स्वानि गात्राणि लज्जया तद्वाक्यं लक्ष्मण श्रुत्वा व्रीडित प्रत्युवाच त्वां मन्ये द्रष्टुम् आयात पिता दशरथ स्वयं। राम की ये बात लक्ष्मण को समझ में आई। लक्ष्मण शर्म में, शर्म के मारे अपने अंदर घुस गया।
और शर्म के मारे फिर उन्होंने राम से बोला, भैया मुझे भी अब लगने लगा है, जरूर वो आपको देखने आए हैं, शायद पिता दशरथ जी खुद आए होंगे आपको हमें देखने के लिए। व्रीडितम लक्ष्मणम दृष्ट्वा राघव प्रत्युवाच। इस तरह लज्जित हुए लक्ष्मण को देख करके राम ने बोला, एवं मन्ये महाबाहु रिहास्मान द्रष्टुमागत। मुझे भी यही लग रहा है शायद पिताजी दशरथ खुद आए हैं हमसे मिलने के। अथवा नौ ध्रुवम मन्ये मन्यमान सुखोचितौ वनवास मनोध्याय गृहाय प्रतिनेष्यति। इमां वाप्येष वैदेही मत्यंत सुख सेविनीं पिता मे राघव श्रीमान वनादादाय यास्यति। मुझे भी लगता है कि जरूर पिता दशरथ को लगा होगा कि नहीं, ये बच्चे जंगल में रह नहीं सकते, ये राज खानदान में पले बड़े हैं, इसीलिए हमें वापस लेने के लिए आ रहे हो। और ये भी हो सकता है ये वैदेही बेचारी कितनी डेलिकेट है, कितनी सुकुमारी है, कितनी नाजुक है, ये कैसे जंगल में राम के साथ रहेगी, यही सोच करके शायद पिता दशरथ आए होंगे हमें वापस ले जाने के लिए। एतौ तौ संप्रकाशेते गोत्रवन्तौ मनोरमौ वायुवेग समौ वीर जवनौ तुरगोत्तमौ स एष सुमहाकाय कंपते वाहिनी मुखे नागशत्रुञ्जयो नाम वृद्धस्तातस्य धीमत। तो लक्ष्मण ने कहा, भैया ये देखिए दो घोड़े बड़े तेज गति से, हवा की तरह गति से इधर ही आ रहे हैं, और देखिए हमारे महाराज जी का जो सबसे बुढ़ा हाथी था, जो बहुत बड़ा और बड़ा बुजुर्ग हाथी था, वो कांपते हुए धीरे धीरे इधर की ओर आ रहा है। मुझे लग रहा है शायद ये पिताजी हमारे तरफ आ रहे हैं। तब राम ने बोला, वृक्षाग्रादवरोह त्वं कुरु लक्ष्मण मद्वच इति मरा इतीव रामो धर्मात्मा सौमित्रिं तमुवाच। राम ने कहा, लक्ष्मण अब आप पेड़ से नीचे आ जाओ। ऐसा सुन करके सौमित्री मतलब सुमित्रा का बेटा लक्ष्मण नीचे आया। भरतेनापि संदिष्टा सम्मर्दो न भवेदिति समन्ता तस्य शैलस्य सेनवासमकल्पयत्। राम की बात सुनकर के लक्ष्मण साल के पेड़ से नीचे आ गया, राम के सामने हाथ जोड़ करके खड़ा रहा। और उस तरफ भरत की तरफ भरत ने अपनी सेना को ऑर्डर दिया, आदेश दिया, कोई भी हलचल मत करो, किसी भी तरह के जंगल के कोई जानवर, पशु, पक्षी या आश्रम, किसी को जैसे कोई डर ना हो, ऐसे माहौल मत बनाओ, बिल्कुल शांत होकर के एक ही जगह ये ये पहाड़ के नीचे अपने डेरा डाल के रहो, किसी भी तरह का ज्यादा भाग दौड़ वगैरह मत करो।
अध्यर्धमिक्ष्वाकूच मुर्योजनम पर्वतस्य सा पार्श्वे नविशदावृत्य गजराजी रथाकुला। भरत की ये बात सुन करके पहाड़ के निचले हिस्से पर इक्ष्वाकु सेना, मतलब भरत की जो अयोध्या की जो पूरी बड़ी सेना हाथी घोड़ा आदि के साथ वहीं पर उन्होंने टिकने लगे या शांत हो लगे। सा चित्रकूटे भरतेन सेना धर्मं पुरस्कृत्य विधूय दर्पं प्रसादनार्थम रघुनंदनस्य विराजते नीतिमता प्रणीता। भरत के कहने पर अयोध्या की वो विशाल सेना अपने घमंड को, अपने ईगो को दबा करके धर्म का पालन करते हुए चित्रकूट में रघुनंदन राम की प्रसन्नता के लिए, खुशी के लिए शांत होकर के वहां टिक गई, अर्थात अपने आप को सेटल डाउन किया। अगले बार जानेंगे भरत शत्रुघ्न वशिष्ठ आदि के साथ राम के पास जाते हैं, फिर कैसे राम और भरत का मिलन होता है।
चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो अच्छा लगे लाइक भी जरूर करें।